सो वेलकम फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का dailynewsupsc की सीरीज में। बेसिक नॉलेज के साथ साथ फ्रेंड्स, अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए बेहद महत्वपूर्ण रहने वाला है। अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। इसकी पीडीएफ आप Telegram से डाउनलोड कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। सो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं कि आज की अपडेट क्या कहती है। दोस्तों, हाल ही में विदेश मंत्री dr S jaishankar नागपुर में एक कार्यक्रम को संबोधित कर रहे थे। वहां पर उनके द्वारा एक बात बोली गई है जिस पर आज का पूरा वीडियो जो है वो रहने वाला है। देखिए, विदेश मंत्री dr S jaishankar का कहना है कि बीते कुछ सालों में भारत को लेकर दुनिया भर का नजरिया जो है वो बदला है। अब स्थिति ऐसी है कि भारत की सलाह और इसके मशवरे के बिना किसी भी बड़े वैश्विक मुद्दे का फैसला नहीं लिया जाता है। हालांकि यह बात पूरी तरीके से सही है, क्योंकि भारत ने बीते कुछ समय में दुनिया में वो मुकाम हासिल कर लिया है जिससे कोई भी बड़ा मसला भारत की सलाह मशवरा के बिना तय नहीं किया जाता है। चलिए, विदेश मंत्री के इस बयान के पीछे के तथ्यों को हम अपनी भाषा में थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं। दोस्तों, भारत दुनिया के लगभग 192 देशों को करीब साढ़े सात हजार आइटम निर्यात करता है। दुनिया भर के अलग-अलग देशों को भारत साढ़े सात हजार जो है प्रोडक्ट वो बेचता है, जिसकी वजह से हमारी अर्थव्यवस्था में लगातार तेजी देखने को मिल रही है। और इसी के चलते अमेरिका बीते वित्त वर्ष 2022-23 में भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक साझेदार बन चुका है। अगर हम एक नजर डालें कि भारत दुनिया भर को क्या-क्या सामान सेल करता है, तो हम दुनिया को चमड़ा और उसके उत्पाद बेचते हैं, पेट्रोलियम उत्पाद हम भारत से अलग-अलग देशों को पहुंचाते हैं, रत्न और आभूषण इसमें शामिल कर लीजिए, साथ में ऑटोमोबाइल और उसके स्पेयर पार्ट्स, फार्मास्यूटिकल उत्पाद, इलेक्ट्रॉनिक सामान, डेयरी उत्पाद और सूती धागे, ये अनेक वस्तुएं भारत अलग-अलग देशों को बेचता है। परिणाम स्वरूप हमें आवश्यक विदेशी मुद्रा अर्जित करने में सहायता मिलती है। यहाँ पर जानकारी के लिए मैं आपको बता दूं कि भारत 3330 अरब यूएस डॉलर के साथ दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी इकोनॉमी है। भारत के बाद यूके, फ्रांस, इटली, ब्राजील और कनाडा आते हैं। भारतीय जीडीपी का आकार वर्ष 2022 तक ब्रिटेन और फ्रांस की जीडीपी से बड़ा हो चुका था। इससे पहले ये देश इंडिया से आगे थे। हालांकि इस समय भी अमेरिका छब्बीस हजार नौ सौ चौपन अरब अमेरिकी डॉलर की जीडीपी के साथ दुनिया की सबसे बड़ी इकोनॉमी है। इसके बाद चाइना का स्थान है। चाइना सत्रह हजार सात सौ छियासी अरब अमेरिकी डॉलर के साथ दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी इकोनॉमी है। फिर जापान और जर्मनी का नंबर आता है। परंतु अब एक अनुमान के मुताबिक फ्रेंड्स, वर्ष 2030 तक भारत की जीडीपी जापान से आगे निकल सकती है। इससे भारत दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी इकोनॉमी बन सकता है और अगर ऐसा होता है तो भारत एशिया में दूसरी सबसे बड़ी इकोनॉमी बन जाएगा। इसके साथ भारत दुनिया के साथ कदम से कदम मिलाकर चल रहा है। हम किसी भी क्षेत्र में किसी से भी पीछे नहीं है। हमने खुद को काफी बदला है और हमें लेकर दुनिया का दृष्टिकोण भी अब काफी बदल चुका है। आज का समय यह है कि हम दुनिया के हर संगठन और हर देश में अपनी एक पोजीशन रखते हैं। तो यह कहना बिल्कुल भी गलत नहीं होगा कि भारत की सलाह और इसके मशवरे के बिना किसी भी बड़े वैश्विक मुद्दे का फैसला नहीं लिया जा सकता। भारत दुनिया भर के अनेक महत्वपूर्ण संगठनों से कनेक्टेड है, जैसे कि डब्ल्यू एच ओ यानी कि विश्व स्वास्थ्य संगठन, यूनेस्को, यूनाइटेड नेशंस, शंघाई सहयोग संगठन, इसके साथ दक्षिण एशिया सहकारी पर्यावरण कार्यक्रम, सार्क, पी आई एफ यानी कि प्रशांत द्वीप समूह फोरम।
जो केमिकल वेपन्स होते हैं उनका प्रयोग नहीं करने के लिए जो संगठन बनाया गया है, इंडिया उसका भी सदस्य है। साथ साथ इंटरपोल, आईएमओ यानी कि अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन, साथ साथ आईएमएफ यानी कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, इसके अलावा जी फिफ्टीन, जी ट्वेंटी और जी सेवेंटी सेवन, इन सभी देशों का भारत सदस्य है। इसके साथ साथ ब्रिक्स जैसे संगठनों का भी इंडिया सदस्य है। ब्रिक्स यानी कि ब्राजील, रसिया, भारत, चाइना और दक्षिण अफ्रीका, ऐसे ही अनेक जो संगठन है उससे भारत जुड़ा हुआ है और आज हम इनका प्रतिनिधित्व करते हैं। अगर इनके द्वारा कोई भी अंतर्राष्ट्रीय कदम उठाया जाता है या फिर किसी भी मुद्दे को उठाया जाता है तो उसमें भारत की भागीदारी आवश्यक हो जाती है। आज इंडिया किसी भी देश में किसी भी मामले में कम नहीं है। डॉक्टर जयशंकर ने जो बयान दिया है वो भारत को लेकर एकदम सटीक बैठता है। अब विदेश मंत्री के इस कथन पर आपके क्या विचार आप comment बॉक्स में बता सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कर लीजिए, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Wish you the very best, thank you so much.